जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel Aman Prayas GK GS पर। तो जैसा कि दोस्तों आज सात अक्टूबर और सात अक्टूबर को दोस्तों आपका 3rd shift का आरआरसी ग्रुप डी का एग्जाम समाप्त हो गया है। तो आज के इस वीडियो में 7 अक्टूबर 3rd shift में पूछे गए जीके, साइंस और करंट अफेयर्स के अधिकतम रियल प्रश्न मिले, तो सभी प्रश्नों को देखने का प्रयास करेंगे। इससे पहले दोस्तों चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि दोस्तों आप लोग वीडियो देखते हैं लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। और इस वीडियो का पीडीएफ है आपको Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ पर आपको चला जाएगा। इसके अलावा जिनका भी ग्यारह, ग्यारह तारीख को एग्जाम है वो आप पीडीएफ लेना चाहते हैं पूरे फॉर्मेट का फ्री में, पूरे जितने भी सीट पूछे गए तो इस नंबर पर व्हाट्सअप कीजिएगा, आपको मिल जाएगा। स्क्रीनशॉट भेज दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ। चलिए तो शुरू करते हैं कैसा कैसा प्रश्न आपको देखने को मिला था। तो पहला प्रश्न उसी दौरान देखने को मिला था दोस्तों आपका कि ईसा मसीह के मृत्यु पर कौन सा दिवस मनाया जाता है। आपके पास ऑप्शन दिया गया था गुड फ्राइडे, क्रिसमस, ईस्टर, इस तरह का ऑप्शन दिया गया था। तो गुड फ्राइडे के दिन ही ऐसा मान्यता है, गुड फ्राइडे के दिन ही ईसा मसीह को सूली पर लटका दिया गया था और उनकी मृत्यु हो गई थी। तो दोस्तों आपका गुड फ्राइडे राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन इनकी मृत्यु एक रहस्य है। कहते हैं कि मृत्यु के कुछ दिन के बाद ईसा फिर से जीवित हो गए थे और अपने अनुयायी से मिलने थे। इस दिन ईस्टर के रूप में पूरी दुनिया में मनाया जाता है। तो ईस्टर किस, किस रूप में मनाया जाता है ये भी देख लीजिएगा। आपका जो मृत्यु है ईसा मसीह का, वो दोस्तों आपका मृत्यु कब मनाया जाता है, तो गुड फ्राइडे के दिन मनाया जाता है। तो आपका गुड फ्राइडे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन आपका आया था दोस्तों कि मध्य प्रदेश में कौन सी राज्य, मध्य प्रदेश से कौन से राज्य की सीमा आपका नहीं लगता है। तो इसका पहले ही आपको आंसर बता दें, इसका राइट आंसर दोस्तों आपका बिहार हो जाएगा। आपके बिहार ऑप्शन में भी था तो आपका बिहार राइट आंसर हो जाएगा। अब बता देते हैं कि कौन कौन सी सीमा है जो कि मध्य प्रदेश के राज्य से लगती है। तो कुल पाँच राज्य की सीमा है जो कि मध्य प्रदेश में लगती है। इसके उत्तर में आपका हो जाएगा उत्तर प्रदेश, पूरब में छत्तीसगढ़, दक्षिण में महाराष्ट्र और पश्चिम में गुजरात तथा उत्तर पश्चिम में आपका राजस्थान राइट आंसर हो जाएगा। इनमें से आपका तीन ऑप्शन दिया गया था, एक आपका बिहार दिया गया था जो कि आपका ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका डोबेराइनर के ट्रिक नियम से आया था, आपको सजाने के लिए आया था। तीन को तत्व दिया गया था आपका आयोडीन, ब्रोमीन और क्लोरीन को आपको सजाना था इसको। तो देख लेते हैं, आवासानी के इतिहास में जर्मन वैज्ञानिक को आपका डोबेराइनर जो कि अठारह सौ सत्तावन ईस्वी में तीन, तीन, तीन तत्वों का ट्रिक नियम बनाया था और जिन्हें परमाणु द्रव्यमान के आरोही क्रम में रखने वाले बीच वाले तत्वों का परमाणु द्रव्यमान अन्य दो तत्वों के परमाणु द्रव्यमान का लगभग औसत होता है। तो इस, इसी नियम को डोबेराइनर का ट्रिक नियम कहा जाता है। आपके पास ऑप्शन ए त्रिक नियम दिया गया था आपका ये क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन का, ये आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसी क्रम में आपका त्रिक नियम है जो डोबेराइनर का सही हो जाएगा। आपका दिया गया था ब्रोमीन आयोडीन को सुनाना था त्रिक नियम, तो आपका क्लोरीन फिर ब्रोमीन फिर आयोडीन आपका राइट आंसर हो जाएगा। डोबेराइनर और भी कुछ त्रिक नियम दिए थे, कुछ तत्वों का दिया आपका lithium, sodium, potassium, calcium, strontium और बेरियम, ये सब देख लीजिएगा आपका खानी ग्यारह तारीख को पूछ ही दिया जाए। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका आर्टिकल 21 से पूछा गया था कि कौन सा कथन गलत नहीं है, कौन सा कथन संबंधित है। आपका आर्टिकल 21 से ये क्वेश्चन क्वेश्चन पूछा गया था। तो शिक्षा शुरू से ही जो संवैधानिक अधिकार था अब एक मौलिक अधिकार को बना दिया गया था, तो आपका शिक्षा से ही जो आपका ऑप्शन था वो बिल्कुल राइट आंसर था। संविधान का संशोधन हुआ था आपका छठवां जो कि दो हज़ार दो ईस्वी में आपका हुआ था, उसमें अनुच्छेद इक्कीस ए जोड़ा गया था, जिसके अनुसार राज्य में राज्य छः से चौदह वर्ष तक आयु के बच्चे को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान करेगा। ठीक है, तो आपका छः से चौदह वर्ष के बच्चे को अनिवार्य रूप से शिक्षा उपलब्ध कराना आर्टिकल 21 से संबंधित, तो आपका यही राइट आंसर हो जाएगा। ठीक, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपसे पूछा गया पूछा गया था, अम्ल वर्षा का जो पीएच मान होता है आपका पाँच पॉइंट सिक्स होता है, ठीक है। तो वो आपका दिया गया था जब वो वर्षा होगा, जब नदी के जल में मिलेगा तो दोस्तों उस पर क्या प्रभाव पड़ेगा, ठीक है। तो आपका दिया गया था कि मछली मर जाएगी, कि जल का जो स्तर है आपका ज़्यादा हो जाएगा, या जल अम्लीय हो जाएगा, या जल क्षारीय हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर दोस्तों आपका हो जाएगा जल जो है कि अम्लीय हो जाएगा आपका, बिल्कुल राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों आपका कि पंचवर्षीय योजना कब शुरू हुआ था, ठीक है। तो पंचवर्षीय योजना की बात करेंगे तो ये आपका उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में भारत में पंचवर्षीय योजना का शुरुआत हुआ था, जो कि अपने बारहवें पड़ाव पड़ाव पर पार करते हुए आपका दो हज़ार सत्रह ईस्वी में समाप्त हो गया था। इसकी जो शुरुआत से इसके समाप्त होने, होने तक योजना ने अलग अलग पड़ाव विकास की अमिट चाप छोड़ी थी, ठीक है। तो पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन में चला था, पहली पंचवर्षीय इक्यावन से लेकर छप्पन ईस्वी तक चला था, ठीक है, जो कि आपका बारहवीं पंचवर्षीय योजना आते आते आपका खत्म हो गया था, जो कि दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह तक आपका चला था। तो उन्नीस सौ इक्यावन आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, असम में कौन सा नेशनल पार्क है? आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया था, आपका चार ऑप्शन दिए गए तो उनसे एक आपका सही आंसर बताना था। तो असम में कुल दोस्तों सात नेशनल पार्क है, जो कि इस प्रकार है आपका काजीरंगा नेशनल पार्क है, मानस नेशनल पार्क है, नेमेरी नेशनल पार्क है, डिब्रू सेखोवा में सेखोवा नेशनल पार्क है, राजीव गांधी औरंग नेशनल पार्क है, इसके अलावा दही पटकाई नेशनल पार्क है, रायमोना नेशनल पार्क है, असम के सात राष्ट्रीय उद्यान है। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा इनमें से कौन सा आपका ऑप्शन में आया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, सौरभ घोषाल को कॉमनवेल्थ गेम्स में किस खेल में ब्रॉन्ज मेडल मिला था? तो सौरभ घोषाल वो उनका ये पदक है जो कि कई मायनों में खास भी था। सौरभ ने भले ही कांस्य पदक जीता हो, लेकिन उनका कांसा किसी स्वर्ण पदक से भी ज़्यादा कीमती है। ये पदक जीतने वाले देश के सौरभ देश के पहले स्क्वैश खिलाड़ी बन गए हैं। तो दोस्तों आपका स्क्वैश खिलाड़ी बिल्कुल राइट आंसर था, जिन्होंने कॉमनवेल्थ गेम्स में एकल प्रतियोगिता में कोई पदक जीता है। तो स्क्वैश से ये संबंधित है, तो स्क्वैश आपका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों पूछा गया था आपका, दहेज प्रथा को हटाने के लिए 26 अगस्त दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस को कौन सी धारा को जोड़ा गया था? इस तरह का कोई प्रश्न आपसे पूछा गया था। तो धारा चार सौ अंठानवे ए के तहत महिलाओं को दहेज की मांग के लिए अपने पति या उनके रिश्तेदारों की क्रूरता के खिलाफ बचाव की शक्ति प्रदान की गई है। यदि विवाहित महिला पर उसके पति अथवा उसके रिश्तेदार के द्वारा क्रूरता जाती है या मानसिक शारीरिक किसी अन्य तरह से प्रताड़ित किया जाता है तो उस महिला की शिकायत पर इस धारा के तहत केस दर्ज किया जा सकता है। तो देखिएगा आपको ऑप्शन में अगर धारा फोर फोर नाइन्टी एट ए है तो आपका दोस्तों यही राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन था दोस्तों आपका कि आठवीं अनुसूची में कि टोटल कितनी भाषाएँ हैं वर्तमान में, ठीक है। तो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची में भाषाएँ शामिल हैं। तो दोस्तों आपका आप बता दें कि आठवीं अनुसूची में वर्तमान में दोस्तों आपका कितना भाषा है, तो आपका दोस्तों बाईस भाषा शामिल है, ठीक है। वर्तमान में जब मूल संविधान में आपका जोड़ा गया था तो उस समय दोस्तों आपका चौदह भाषाएँ थे, तो आपको वर्तमान में पूछा गया होगा तो आपका बाईस हो जाएगा, अगर पूछा होगा मूल में तो आपका चौदह हो जाएगा। और यही चौदह था, इसके बाद विभिन्न संविधान संशोधन हुआ है, इसके तहत आपका जो आठ भाषाएँ और हैं उसको जोड़ दिया गया था, तो आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा बाईस भाषा, ठीक है।
अगला क्वेश्चन पूछा गया था दोस्तों, लाइकेन किससे बना होता है? तो वास्तव में लाइकेन दो पूर्णतः भिन्न वनस्पति से बना एक देवपादप होता है। इन वनस्पतियों में एक शैवाल होता है, दूसरा आपका कवक होता है। तो शैवाल प्लस कवक मिलकर दोस्तों आपका लाइकेन का निर्माण करता है। किंतु इन दो इन दोनों में इतना निकटतम साहचर्य होता है कि इससे इनसे बना लाइकेन एक ही पौधा प्रतीत होता है। तो शैवाल और कवक दोस्तों आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका आया था कि ईस्ट इंडिया ईस्ट इंडिया कंपनी का जो एक अधिकार था आपका ब्रिटिश भारत पर, उसे हटाकर कब ब्रिटिश के महारानी के अधिकार को अधिकार में दे दिया गया था। तो ये दोस्तों आपका अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुआ था, उसके एक साल बाद अठारह सौ अंठावन ईस्वी में दोस्तों आपका भारत सरकार का अधिनियम आया था, जिसके तहत दोस्तों आपका जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया का अधिकार था ब्रिटिश भारत पर, वो आपका ब्रिटेन या ब्रिटेन के महारानी के पास चला गया था। तो आपका भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अंठावन आपका दोस्तों बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका आया था कि मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है वो किस पर आधारित है, ठीक है। तो आवर्त सारणी की खोज दोस्तों दिमित्री इवानोविच मेंडलीफ ने किया था। तो मेंडलीफ की जो आवर्त सारणी है दोस्तों आपका परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम पर आधारित है, ठीक है। तो परमाणु द्रव्यमान के बढ़ते क्रम पर आधारित है, यही आपका आंसर हो जाएगा। और दिमित्री मेंडलीफ को आवर्त सारणी का जनक भी कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों मेंडलीफ ने मटर के पौधे पर जो प्रयोग किया था वो तो टोटल कितने गुणों में विभाजित हुआ था, ठीक है। इस तरह का भी कोई प्रश्न पूछा गया था जिसका आंसर दोस्तों मुझे कंफर्म मालूम नहीं है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों आपसे एक और प्रश्न पूछा गया था, क्या था हिंदू कुश जो पर्वत है वो किस दिशा में आता है, इस तरह का भी कोई प्रश्न पूछा गया था, लेकिन इसका प्रश्न का जो लैंग्वेज है दोस्तों कंफर्म मालूम नहीं चल पाया है। लेकिन दोस्तों हिंदू कुश पर्वत के बारे में जाने तो ये आपका उत्तरी पाकिस्तान के विवादित भाग से मध्य अफगानिस्तान तक विकसित एक 800 किलोमीटर चलने वाली पर्वत श्रृंखला है। इसका सबसे ऊंचा जो पहाड़ है वो पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा प्रांत के चित्राल जिले में स्थित आपका है। इसके अलावा दोस्तों हिंदू कुश पामीर पर्वत से जुड़ा होता है, हिमालय की एक उपशाखा माना जाता है। हिंदू कुश का एक दूसरा सबसे ऊंचा जो पहाड़ है आपका नोसाक पर्वत और तीसरा स्टोरोनोसाल है। हिंदू कुश पहाड़ों की अत्यधिक ऊंचाई के बावजूद इस श्रृंखला में बहुत से दर्रे हैं जिनसे इस श्रृंखला को श्रृंखला से लोगों का आना जाना सदियों से बना हुआ है। तो दोस्तों आपका हिंदू कुश पर्वत से क्या प्रश्न आया था वो दोस्तों आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताने का प्रयास कीजिएगा। एच या एड्स से एड्स से प्रिकॉशन लेने के लिए दोस्तों आपका क्या किया के संदर्भ में आपका कौन सा कथन गलत है, आपका यह ऑप्शन दिया गया था यौन संबंध यौन संबंधों से दूर रहना, इसके अलावा सुई का जो उपयोग है उससे दूर रहना, इस तरह का आपका ऑप्शन दिया गया था। लेकिन जो ऑप्शन ए क्वेश्चन है वो दोस्तों आपका ऑप्शन है दोस्तों कंफर्म मालूम नहीं चल पाया है। इसके बाद दोस्तों आपका एक ये घास सीजन, मतलब कि दोस्तों आपका इससे प्रश्न प्रोडक्ट से भी प्रश्न आया था कि आपका प्रोडक्ट पूछा था, घास सीजन का जो आपका श्रृंखला है उससे संबंधित एक प्रश्न आया था। इसके अलावा दोस्तों आणविक क्रमांक भी निकालना गया था, किसका आणविक क्रमांक आपको निकालना था वो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, ठीक है।
एक एक दोस्तों आपको ये प्रश्न में आया था डी डी प्लेसमेंट रिएक्शन में दोस्तों आपका क्या होता है, इस ए, इसका भी आपका प्रश्न आया था, तो आप कमेंट सेक्शन में दोस्तों आपको बताइएगा, ठीक है। तो दोस्तों इतना ही प्रश्न अभी तक मिले हैं, और भी प्रश्न मिलेंगे तो उसको कमेंट सेक्शन में पिन कर देंगे दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा होगा थोड़ा सा भी वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल पे नए होंगे दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा। और अगर PDF लेना चाहते हैं, ग्यारह तारीख को आपका एग्जाम है तो बिल्कुल मुफ्त व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क कीजिएगा, चैनल का स्क्रीनशॉट लेकर भेजिएगा, सब्सक्राइब के बाद तो दोस्तों आपको तुरंत दे दिया जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों इस प्रकार के एक नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन बेल को भी दोस्तों साथ साथ ऑन कर लीजिए। आपका एग्जाम है जो कि ग्यारह तारीख को अब होना है।